Hi friends, knowledge with karan में आपका स्वागत है। आज मैं आपको जानकारी देने वाला हूँ। सबसे पहले तो मैं, ये मेरा फ़ोन है Redmi note 7 pro, उसमें एक नया अपडेट आया है, आज ही आया है, इसलिए बहुत सारे फ्यूचर इसमें नहीं आए हैं। तो प्लीज़ इस वीडियो को पूरा देखिएगा और जिन लोगों को मेरी ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ सबसे पहले तो वीडियो के नीचे ऐसा एक बटन होगा सब्सक्राइब नाम का और बाजू में एक बेल आइकन होगा, वो क्लिक कीजिए। इसलिए जब भी मैं वीडियो अपलोड कर, करूँ और आपके मोबाइल में नोटिफिकेशन आ जाएगी और आप दे सकते हैं। और वीडियो अच्छा लगे तो इस बटन को प्रेस कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की हम ये वीडियो। सबसे पहले तो इस सेटिंग में जाइए और अबाउट फ़ोन में जाइए। यहाँ आपको सबसे पहले तो जो मैंने अपडेट कर लिया है आपको दिखा रहा दिखता होगा कि यहाँ M I U I ten sorry M I U I ten point three point five zero का अपडेट है। जिन लोगों ने नहीं किया update, please check for update में क्लिक कीजिए, यहाँ क्लिक कीजिए और आपको आ जाएगा। जिन लोगों के पास Redmi note 7 pro है उसको भी। तो चलिए इसमें क्या नया आया है, नया फ्यूचर, उसके बारे में हम बात करते हैं। मैं बाद में यहाँ आपको ये थियरी बता दूंगा, बाद में एक कैमरा ओपन करके भी बता दूंगा कि उसमें क्या-क्या नया फीचर है और सेटिंग में भी एक नया पे का ऑप्शन आया वो भी बता दूंगा। तो सबसे पहले थियरी में हम देख लेते हैं। तो सिस्टम में क्या नया आया है, सबसे पहले तो न्यू आया है यो फेस लॉक का, बस फिर ऑप्टिमाइजेशन हुआ है, face data record to fast optimization, face unlock हुआ है, फास्ट हुआ है, update Android security, security update हुई है अप्रैल 2009 की, सिस्टम सिक्योरिटी हुई है। और ऑप्टिमाइजेशन हुआ जो कैमरा ओपन में जो लोड हो रहा था ना उसको भी ऑप्टिमाइजेशन हो आ, कर दिया है। अब आप फेस कैमरा ओपन करेंगे तो फास्ट ओपन होगा और आ, कैमरा जब अड़तालीस मेगापिक्सल का हम ये क्लिक करते हैं ना तब थोड़ा समय हो आ, लगता था, अब ये समय नहीं लगेगा, फास्ट क्लिक होगा। अब क्या नया है फ़ोन में, message bubble were not align the properly, उसको फिक्स किया है। Status bar shortcut and floating notification bar calls appear same time and in call to longer ten than expected. और थोड़ा नेटवर्क का प्रॉब्लम था भी, वो भी शायद सोल्व किया है।
लॉक स्क्रीन, स्टेटस बार और नोटिफिकेशन सेट उसको भी सोल्व किया है। न्यू क्या आया है उसमें लॉक स्क्रीन में, you can restricted opening notification shade on the lock screen. अब आप लॉक स्क्रीन, आपका फ़ोन लॉक है और आप नोटिफिकेशन देख सकते हो। और ऑप्टिमाइजेशन क्या हुआ, home, open home screen using your fingerprint after face data is verify. Low battery warning did not open landscape. पहले क्या होता, जब आपकी फ़ोन की बैटरी लो होती है तब लैंडस्केप नहीं होता था, लैंडस्केप मोड ओपन नहीं होता था। अब लैंडस्केप मोड भी ओपन हो जाएगा। तो चल चलिए अब मेन बात कैमरा में अपडेट आया, न्यू मोड आया A I camera, new mode for A I camera. A I भी आ गया है। जो फेस जे जो आप सेल्फी लेते हो ना उसमें भी ए आई कैमरा आ गया है। और फिक्स क्या किया है, camera force close when app was close and open again the video mode. सबसे पहले तो ये कभी-कभी कैमरा लोड होता था, देर लगती ही फ़ोटो में क्लिक की और ऑटोमेटिक क्लोज भी हो सकता आ, हो जाता था। अब ये दिक्कत नहीं होगी। और जब सबसे पहले क्या होता था, जब आप कैमरा ओपन कर, करते थे तब वीडियो मोड ओपन था, आ, होता था, अब ये नहीं होगा। तो चलिए अब सेटिंग में क्या नया आया है वो आप, आपको मैं बता दूंगा। चलिए सबसे पहले तो ये एक आया है इमरजेंसी एसओएस, ये एक नया सेटिंग आया है। उसमें क्या होगा, ये आप लॉक की, की दबाओ, प्रेस करोगे ना, उसमें एक आपको ये उसमें लॉन्ग टाइम तक ये लॉक की स्क्रीन दबाओगे ना तब आ, आ, इसमें आपको सेट करना होगा एक कॉन्टेक्ट, जो पर्सनल ये गर्ल्स के लिए होता है, तो इमरजेंसी कॉल लग जाएगा। आपको यहाँ, यहाँ एक एक कॉन्टेक्ट सेव करना होगा कि जब आप प्रेस करोगे लॉन्ग टाइम तक लॉक की स्क्रीन ऑटोमेटिक कॉल लग जाएगा। जिनका ये त, आ, सेट किया होगा कॉन्टेक्ट में उसको लॉक लग जाएगा कॉल। तो ये अच्छा फीचर है। और एम आई पैक अकाउंट का भी एक नया फीचर आया है। तो बस इतनी थी ये नया फीचर। तो thank you so much video देखने के लिए। आगे ही मैं ये इसे टेक की न्यूज़ डालने वाला हूँ, तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much video देखने के लिए।